हेलो फ्रेंड्स, आज मैं पालक की पकौड़ी बनाने जा रही हूँ। मैंने एक कटोरी बेसन लिया और चार पाँच कलियाँ लहसुन के लेके और उसके छोटे छोटे मतलब कट कर लिए उसको। दो हरी मिर्च ली, उसको भी मैंने लंबे लंबे कट कर लिए और इसमें एक चम्मच सौंफ और चुटकी भर हींग और एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर। आप स्वाद अनुसार लाल मिर्च पाउडर ले सकते हो। और हींग लिया है मैंने चुटकी भर, हींग ज़्यादा नहीं लेना है। और ये काली मिर्च का पाउडर थोड़ा सा दरदरा वो डाल दिया मैंने इसमें। अब मैं इसका वो जो कटा हुआ पालक है उसको डाल के और अब मैं इसमें थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करूँगी। अगर आप एक साथ पानी ऐड मत करना, पतला हो जाएगा घोल आपका। अब मैं थोड़ा थोड़ा पानी डाल के और इसका घोल तैयार कर लूँगी। और घोल ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं करना तो पतला भी नहीं करना, ऐसा घोल तैयार करना है अपन को। अब मैं इसमें लास्ट में नमक ऐड कर लूँगी। नमक आप बाद में ऐड करना, मतलब जब आप पकौड़ी निकालो फ्राई करो तब पहले ही आप ऐड करोगे तो ये थोड़ा सा पतला होने के चांस रहते हैं। अब मैं इसमें सूखा साबुत धनिया लिया है, उसको थोड़ा सा दरदरा कर लिया, वो डाल दिया मैंने। नमक डाल के, नमक भी आप स्वाद अनुसार डाल सकते हो। अब मैं इसको तेल में फ्राई करूँगी चम्मच की सहायता से। अभी चम्मच की सहायता से मैंने इसमें तेल में फ्राई करके और जब तक इसका कलर चेंज नहीं होता तब तक मैं इसको फ्राई कर लूँगी। आप इसको हरी चटनी के साथ भी सर्व कर सकते हो। मैंने सॉस के साथ किया है। आओ आप सबके लिए मैंने पकौड़ियाँ तैयार कर ली है।